ओके सो Friends Circle, ठीक है गाइस, इसमें ना हमको एक मैट्रिक्स दी रहेगी ना, एक मैट्रिक्स दी रहेगी। लेट्स से पांच पर्सन्स हैं, person number zero, person number one, two, three, four, है ना, ये पांच डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स हैं। हमको एक मैट्रिक्स दी रहेगी जो ये बताएगी कि कौन आपस में किसका फ्रेंड है, ठीक है। तो इस मैट्रिक्स में देख के हम कह सकते हैं कि जहां जहां वन लिखा हुआ है that means वो फ्रेंड है। तो person number zero person number one का फ्रेंड है। तो अगर पर्सन नंबर जीरो वन का फ्रेंड है तो पर्सन नंबर वन भी पर्सन नंबर जीरो का फ्रेंड होगा, ठीक है। तो टू वे रिलेशन है ना, अगर जीरो वन का फ्रेंड है तो वन भी जीरो का फ्रेंड होगा, ठीक है। चलो, तो ऐसे कर करके आपको ये फ्रेंडशिप्स बता रखी है इस मैट्रिक्स में कि वन जीरो का फ्रेंड है, जीरो वन का है, टू थ्री का है, थ्री टू का है, ऐसे करके बता रखी है, है ना। तो आपको ये फाइंड करना है कि कितने Friend Circles या ग्रुप्स बन रहे हैं ना। क्लास में होता है ना, क्लास में होता है, क्लास में लेट सपोज करो चालीस बच्चे हैं ना, पांच का अपना ग्रुप होता है, तीन का अपना ग्रुप होता है, दो का अपना ग्रुप होता है ना, आठ का अपना ग्रुप होता है फ्रेंड्स का। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स होते हैं ना अलग अलग फ्रेंड्स के। तो आपको ये नंबर ऑफ ग्रुप्स फाइंड करना है कि कितने डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स बन रहे हैं ना। तो ये ये फाइंड करना है इस क्वेश्चन में। तो बेसिकली ये कुछ नहीं दे रखा आपको, अगर हम नोट्स में I mean graph के टर्म्स में देखें तो ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स दे रखी है ना, एडजेसेंसी मैट्रिक्स दे रखी है। तो ये पता क्या दे रखा है, देखो इसमें आपको बोल रखा है कि देखो जीरो वन का फ्रेंड है ना, person number zero, person number zero जो है फ्रेंड है पर्सन नंबर वन का, और person number one person number zero का, है ना। यहाँ पे पर्सन नंबर जीरो और वन आपस में फ्रेंड है, ठीक है। उसके बाद क्या दे रखा है हमको, person number one person number two का फ्रेंड है, person number one person number two का फ्रेंड है, पर्सन नंबर टू भी पर्सन नंबर वन का होगा, है ना। उसके बाद क्या दे रखा है हमको, थ्री फोर का फ्रेंड है, फोर थ्री का, तो थ्री फोर का फ्रेंड है, फोर थ्री का। तो ये देखो इनका अपना एक ग्रुप है, इन तीन दोस्तों का, I mean in तीनों का, और इन दोनों का अपना ग्रुप है। तो टोटल कितने ग्रुप है, दो ग्रुप है। तो हमको दो रिटर्न करना है कि भाई दो Friend Circles है ना, दो Friend Circles है। या बेसिकली हम इसको प्रिसाइजली देखें तो क्या है, ये एक graph है जिसके अंदर क्या है, दो कंपोनेंट्स है, है ना, दो कंपोनेंट्स है। तो हमें बेसिकली कुछ नहीं करना, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स फाइंड करना है graph में। सिंपल क्वेश्चन हो गया ना, बस वो घुमा फिरा के दे रखा है आपको, ठीक है। तो क्या करना है, आपको एक एडजेसेंसी मैट्रिक्स दे रखी है, तो आप एडजेसेंसी मैट्रिक्स से आपको क्या फाइंड करना है, जो आपको graph रिप्रेजेंट कर रहा है एडजेसेंसी मैट्रिक्स से, उसमें कितने कंपोनेंट हैं। तो इसमें कंपोनेंट वन, कंपोनेंट टू, दो कंपोनेंट है, तो हमको टू रिटर्न करना है। तो दो कंपोनेंट मतलब दो Friend Circles हैं, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, कर देंगे। कैसे करेंगे, या तो BFS लगा लो या DFS लगा लो और फाइंड कर लो, है ना।
BFS लगा लो या DFS, ट्रेवर्स ही तो करोगे, ट्रेवर्स करके तुम विजिटेड एरे देखोगे और देखोगे कि ये अनविजिटेड है, अनविजिटेड कंपोनेंट रह गया है, तो उसको काउंट कर लो, ठीक है। तो मैं BFS से दिखा देता हूँ, वैसे तो ये मैंने आपको करा ही रखा है क्वेश्चन, मैं लिंक डाल दूंगा BFS या DFS का, बाकी हम इसमें देख लेते हैं ना, BFS से करके देखते हैं, DFS से भी आप कर सकते हो, बेसिकली ट्रेवर्स ही करना है आपको। तो BFS से कर रहे होंगे तो कैसे कर रहे होंगे, सबसे पहले तो एक विजिटेड एरे बना लेंगे, एक विजिटेड एरे बना लेंगे ना, मैं बना देता हूँ विजिटेड एरे और क्यू भी बना देता हूँ साथ साथ, और इसको इसको रब कर देता हूँ। ओके गाइस, चलो अपना BFS लगा के काउंट करते हैं ना, एक आंसर आंसर वेरिएबल रख लेते हैं, इनिशियली जीरो रख लेते हैं, इसमें हमारा फाइंड कर लेंगे कितने डिफरेंट कंपोनेंट हैं, कितने डिफरेंट ग्रुप्स हैं फ्रेंड्स के, या कितने डिफरेंट Friend Circles हैं, ठीक है। बेसिकली नंबर ऑफ कंपोनेंट ही हमें कैलकुलेट करना है। तो ये मैं BFS से दिखा रहा हूँ, आप चाहो तो DFS से भी कर सकते हो, सेम ही लॉजिक रहेगा, बस DFS आना चाहिए आपको, है ना। चलो तो हम जीरो से स्टार्ट करते हैं, लेट्स से है ना, जीरो से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, है ना, जीरो से स्टार्ट करते हैं। तो जीरो देखेंगे अनविजिटेड है, यहाँ पे फॉल्स, ये हमारा विजिटेड एरे होगा, ये हमारा विजिटेड एरे होगा, अनविजिटेड है, that means कोई एक कंपोनेंट है जिसको हमने विजिट नहीं करा है, तो एक कंपोनेंट तो मिल गया, यानी एक ग्रुप तो मिल गया हमको, ठीक है। तो इसको कर देंगे ट्रू, यहाँ पे कर देंगे इसको ट्रू, है ना, और यहाँ पे इसको डाल देंगे जीरो को, ठीक है। अब देखो आ, हमारी आई की वैल्यू जब जीरो थी तो तब हमने ये काम कर लिया। अब हम जीरो को निकालेंगे, जीरो के एडजेसेंट नोड्स देखेंगे, एडजेसेंट सारे जितने भी हैं उनको क्यू में डाल देंगे। तो जीरो का एडजेसेंट सिर्फ वन ही है, सिर्फ वन ही है, तो हम वन को क्यू में डाल देंगे और वन को विजिटेड मार्क कर देंगे। तो वन को विजिटेड मार्क कर दिया हमने, है ना, जीरो भी विजिट हो गया, वन भी विजिट हो गया, ठीक है, ओके। सो अब हम निकालेंगे वन को बाहर, वन से पूछेंगे कि भाई तेरे एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन से हैं, वन कहेगा भाई मेरे एडजेसेंट है ओनली टू, है ना, तो टू को विजिटेड मार्क कर देंगे, टू को विजिटेड मार्क कर देंगे, है ना, टू को विजिटेड मार्क कर दिया और टू को क्यू में डाल दिया, ठीक है। तो अब टू को निकालेंगे बाहर क्यू से, ठीक है। तो टू के एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन से हैं, टू के मतलब एडजेसेंट भी देखने हैं और अनविजिटेड भी देखना है। तो जैसे वन का एडजेसेंट जीरो और टू दो थे, पर विजिट हो गया तो जीरो को हम नहीं कंसीडर करेंगे। तो टू का एडजेसेंट कौन सा है, ओनली वन है, पर वो विजिट है तो उसको कंसीडर नहीं करेंगे, तो इसका कोई है नहीं, तो हमारी क्यू हो गई खाली, टू को हमने कर दिया है विजिट और हम वापस आ जाएंगे, हम वापस आ जाएंगे, है ना। और यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हमने इस कंपोनेंट में, इस कंपोनेंट में ट्रेवर्स कर लिया, है ना, इस कंपोनेंट में ट्रेवर्स कर लिया। अब हम अपनी आई की वैल्यू को बढ़ाएंगे, देखेंगे कोई हमें कहीं फॉल्स मिलता है, यहाँ पे तो ट्रू है, नेक्स्ट देखा ट्रू है, ट्रू है, अभी तक तो ट्रू है। अब यहाँ पे आए तो थ्री, थ्री पे यहाँ पे फॉल्स पड़ा, that means three से शुरू होने वाली कोई एक नोड है जो किसी एक डिफरेंट कंपोनेंट में पड़ी हुई है जिस पे हमने ट्रेवर्स नहीं करा है। That means कोई एक डिफरेंट फ्रेंड सर्कल है या फ्रेंड ग्रुप है या डिफरेंट कंपोनेंट है, तो हम अपने आंसर को एक से फिर से बढ़ा देंगे। तो हमारे पास दो दो Friend Circles हो गए ना, हम दूसरे फ्रेंड सर्कल की इसकी बात कर रहे हैं ना। चलो तो अब थ्री को क्या करेंगे, थ्री को विजिटेड मार्क कर देंगे और यहाँ पे ट्रू लिख देंगे, है ना, ट्रू कर देंगे और यहाँ पे डाल देंगे थ्री, है ना। थ्री को पॉप करेंगे, थ्री से पूछेंगे कि तेरे एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन सी हैं, सबको क्यू में डाल दो। तो इसकी सिर्फ एक ही एडजेसेंट वर्टेक्स है, that is four, तो फोर को विजिटेड मार्क कर देंगे, यहाँ पे ट्रू लिख देंगे और फोर को यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। फोर को निकालेंगे बाहर, फोर से पूछेंगे तेरे एडजेसेंट अनविजिटेड वर्टेक्स कोई है, फोर कहेगा भाई कोई नहीं है, सारे विजिट हो गए हैं, तो हम इसको निकाल देंगे, कुछ हम क्यू में डालेंगे नहीं, और हम आ जाएंगे बाहर वापस, क्यू हमारी एम्प्टी हो गई है। अब अपनी आई की वैल्यू, I mean इस पॉइंटर को फिर बढ़ाएंगे, कहीं और में फॉल्स मिलता है, नहीं मिलता, यहाँ पे भी ट्रू है, और हम बाहर आ गए। हमने सारे विजिट कर लिए हैं और हमारे इस आंसर वेरिएबल में नंबर ऑफ कंपोनेंट है ना, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स कह लो आप, कंपोनेंट्स कह लो या नंबर ऑफ Friend Circle कह लो, एक ही बात पड़ी हुई है ना, या नंबर ऑफ फ्रेंड्स ग्रुप, ठीक है। तो ऐसे करके हम फाइंड कर रहे होंगे ना। बस बेसिकली जब हम डिफरेंट कंपोनेंट में जा रहे होंगे तब हमारे को हमारे इस आंसर वेरिएबल को इंक्रीमेंट कर देना है by the value of one, ठीक है। चलो कोड भी देख लेते हैं इसका। ये रहा ना इसका कोड, ये रहा इसका कोड। तो क्या कर रहे हैं हम, देखो मैं यहाँ पे वो graph भी ड्रॉ कर देता हूँ। ओके गाइस, तो आपको लेट से ये वाली मैट्रिक्स दे रखी है, एडजेसेंसी मैट्रिक्स, इसको जस्ट मैंने इस DFS में पास कर दिया और जीरो डाल दिया। जीरो मतलब हमारा अभी आंसर वेरिएबल में जीरो पड़ा हुआ है ना। तो ये हम यहाँ पे आए, इस BFS में आए, इस आंसर में अभी जीरो पड़ा हुआ और ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स हमारे पास पड़ी हुई है ना। हम इस एडजेसेंसी मैट्रिक्स में क्या करेंगे, मूव करेंगे ना, और उससे पहले एक बुलियन बुलियन क्या बना लेंगे, सबसे पहले क्या बना लेंगे, बुलियन एरे बना लेंगे नंबर ऑफ वर्टेक्स साइज का, है ना। हमारे पास पांच वर्टेक्स है, zero one two three four, सब में इनिशियली फॉल्स पड़ा हुआ है। तो अब हम मूव करेंगे, अब हम मूव करेंगे, सबसे पहले हम आएंगे i equal to zero पे, अनविजिटेड मिल गया हमको, अनविजिटेड मिल गया, तो ये हम क्या करेंगे, इसको आंसर से प्लस प्लस कर देंगे, इसको आंसर से प्लस प्लस कर देंगे, हमें एक कंपोनेंट मिल गया है ना, ये वाला कंपोनेंट मिल गया है। तो आंसर में हमें एक Friend Circle तो एटलीस्ट मिल गया है। और फिर क्या करेंगे, इस BFS हेल्पर में पास कर देंगे एडजेसेंसी मैट्रिक्स, ये विजिटेड एरे और ये वर्टेक्स। तो अभी हम इस वर्टेक्स पे हैं, है ना, हमने इसको पास कर दिया, तो इसने क्या करा, एक क्यू बनाई, एक क्यू बनाई और इसको इस वर्टेक्स को, that is zero वाली वर्टेक्स को इसके अंदर डाल दिया और विजिटेड में इसको ट्रू मार्क कर दिया, ठीक है। फिर क्या करेंगे, जब तक हमारी क्यू एम्प्टी नहीं होती ये ऑपरेशन करते रहेंगे। क्या ऑपरेशन करते रहेंगे, फ्रंट से निकालेंगे, और ज़ीरो से पूछेंगे तेरे एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन से हैं और वो अनविजिटेड भी हैं, कौन कौन एडजेसेंट वर्टेक्स कोई है और अनविजिटेड है तो उसको क्यू में डाल दो। तो जीरो का एडजेसेंट, जीरो तो विजिट हो गया, जीरो का एडजेसेंट वर्टेक्स है वन और वो अनविजिटेड है, तो हम इसको वन को अपनी क्यू में डाल देंगे और वन को विजिट कर देंगे। वन को विजिट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ठीक है, अब इसको निकालेंगे, है ना, अब इसको निकालेंगे, यहाँ पे फ्रंट में निकालेंगे, तो वन को निकाला तो यहाँ पे वन आ जाएगा, वन आ गया। अब वन से भी यही पूछेंगे, वन को विजिट तो कर ही दिया हमने कि वन तेरे एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन से हैं, वन तेरे एडजेसेंट वर्टेक्स कौन कौन से हैं, इसे एडजेसेंट मैट्रिक्स से पता चल जाएगा हमको, जो अनविजिटेड भी हैं तो वन का एडजेसेंट वर्टेक्स टू है जो अनविजिटेड है, जीरो भी है पर वो विजिटेड है, तो हम टू को लेंगे, इसको विजिटेड मार्क कर देंगे और टू को इसमें डाल देंगे। ठीक है, वन का काम हो गया। अब टू को निकालेंगे, टू को बाहर निकाला, टू भी विजिट हो गया, तो टू का कोई भी ऐसा एडजेसेंट अनविजिटेड वर्टेक्स है नहीं, तो हमारा काम हो गया, हमारी क्यू एम्प्टी हो गई। हम यहाँ से मार जाएंगे रिटर्न, है ना, हम यहाँ से मार जाएंगे रिटर्न, और यहाँ से जब हमने रिटर्न मारा तो अभी तक हमारे आंसर वेरिएबल की वैल्यू वन हो गई। डैट मीन्स हमको एक फ्रेंड सर्कल या फिर एक graph, एक कंपोनेंट हमारे graph का मिल चुका है। ठीक है, अब हम अपनी आई की वैल्यू वन करेंगे, ट्रू है, वन करेंगे, ट्रू है, आई मीन टू करेंगे, ट्रू है, थ्री करेंगे, जब थ्री करेंगे तो यहाँ पे देखो फॉल्स मिल गया। तो जैसे ही फॉल्स मिला डैट मीन्स कोई एक कंपोनेंट और पड़ा हुआ है, तो हम अपने इसको फॉल्स पड़ा हुआ है तो यहाँ पे आंसर को एक से और इंक्रीमेंट कर देंगे टू से, और इसको ट्रू कर देंगे, मतलब फिर वही यहाँ पे थ्री डालोगे, थ्री को निकालोगे, फिर फोर डालोगे, फोर को निकालोगे, और यहाँ पे ट्रू ट्रू कर चुके होगे, इन दोनों को विजिट कर चुके होगे और इस वाले कंपोनेंट में भी ट्रेवर्स कर चुके होगे। ठीक है, तो सिंपल सा था, दो कंपोनेंट मिल गए, दोनों ये है। ठीक है, तो कोड भी आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much for watching.